इस वीडियो की जो ऑडियो है वो एडिटिंग करते समय थोड़ी सी मिसमैच हो गई है, आगे पीछे हो गई है वो। तो जब आप वीडियो देखेंगे तो आपको लगेगा कि शब्द जो निकल रहे हैं वो थोड़े से डिफरेंट निकल रहे हैं और जो कहा जा रहा है वो कुछ अलग होगा। तो देखिए, मिसमैच होने के कारण थोड़ा सा अटपटा लगेगा आपको वीडियो देखना, लेकिन आप ऑडियो सुनने पर ज़्यादा ध्यान दीजिए बजाय वीडियो देखने के, क्योंकि ऑडियो में ही जानकारी दी जा रही है। और समझिए कि ऑडियो में क्या समझाया जा रहा है।
Welcome to RSP world. ज्योतिष, आध्यात्म, vastu, feng shui, colour and stone therapy की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी ऑन कीजिए। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ, कमेंट में अपनी बात जरूर लिखें। Thank you.
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है मेरे चैनल आरएसपी वर्ल्ड पर। और आज मैं जान जो जानकारी आपके लिए लेकर आया हूँ वो है हमारे ज्योतिष के उपायों के बारे में। उपाय होते क्या हैं, ज्योतिष में किन चीज़ों को उपाय का नाम दिया गया है, ये सारी जानकारी आज आपको मिल जाएगी। तो देखिए, उपाय ज्योतिष में चार तरह के होते हैं। पहला है दान करना, दूसरा है रत्न या माला धारण करना, मतलब रत्न की अंगूठी पहनना या गले में माला पहनना, हाथ की कलाई पर माला पहनना। तीसरा है मंत्रों का जप करना, माला लेते हैं, माला से मंत्रों का जपते हैं, मंत्रों को जपते हैं, मंत्र जप हो गया वो। और चौथा है पूजा पाठ करना। अब पूजा पाठ में क्या क्या आ गया? चालीसा पढ़ना, आरती करना, घर के मंदिर में दिया अगरबत्ती लगाना, श्लोक पढ़ना और मंत्र पढ़ना। तो देखिए, जो चौथे नंबर का जो उपाय है ना, ये हमारे मंत्र जप वाला जो उपाय है इससे जुड़ा हुआ है। तो अगर ऐसे देखें तो फिर उपाय हो गए तीन, और अगर इसको अलग कर दिया जाए तो उपाय हो गए चार। अब ये चारों जो उपाय हैं ये अलग-अलग जगहों पर किए जाते हैं, मतलब अलग-अलग स्थितियों में। किस स्थिति में किस जातक की कुंडली में कौन सा उपाय होगा वो डिपेंड करता है ग्रहों की स्थिति पे कि कौन सा ग्रह कुंडली में शुभ है, कौन सा ग्रह अशुभ है, तो वहां पे हमें कौन सा उपाय करना है, उस प्रकार हमें ये करना रहता है वहां पे।
तो देखिए यहाँ पे हमको ये करना कैसे, अब उसे आप समझिए। पहला ले लेते हैं हम दान, कि दान वाला जो उपाय है वो कब किया जाता है, किस स्थिति में आप दान को करेंगे वो समझिए। तो देखिए, जब किसी की भी, किसी भी व्यक्ति की कुंडली में कोई भी ग्रह अशुभ हुआ, अति अशुभ हुआ या मारक हुआ, यानी मारने वाला हुआ और ज्यादा खतरनाक हो गया, अशुभ, अति अशुभ और मारक हो गया, तो हम उस ग्रह से संबंधित चीजों का दान करेंगे। कैसे? जैसे चंद्रमा मान लीजिए आपकी कुंडली में अशुभ है, आपने किसी ज्योतिष को, ब्राह्मण को, एस्ट्रोलॉजर को अपनी कुंडली दिखाई। देखिए, सबसे पहले तो आपको आपकी कुंडली में नौ ग्रहों में से कौन सा अशुभ है, कौन सा सूर्य शुभ है, ये जानने के लिए किसी ज्योतिष, पंडित, एस्ट्रोलॉजर की आ, का जो कंसल्टेंट है, परामर्श है, वो तो लेना पड़ेगा। तब आपको समझ में आएगा कि मुझे किस रत्न, किस ग्रह का दान करना है। तो वहां से आप पता कर लीजिएगा। आप चंद्रमा के उपाय पे आ जाइए, चंद्रमा के उदाहरण पे। चंद्रमा अशुभ है तो चंद्रमा से क्या चीज जुड़ी हुई है हमारे जीवन में जो डेली यूज में काम आती है? दूध, सफेद कपड़ा, मिश्री और भी बहुत सारी चीजें। मैंने सिर्फ तीन चीजें का नाम लिया यहाँ पे। तो आपको क्या करना है, दान करना है चंद्रमा का। किसे करना है? किसी गरीब को कर दीजिए, भिखारी को कर दीजिए, किसी ऐसे मजदूर वर्ग के व्यक्ति को कर दीजिए जो जो आप उनको चीज़ें दें तो वो उसके घर में उसे बनाकर इस्तेमाल करें, खाएं, तो आपको उसका पूर्ण लाभ होगा। ये नहीं कि आपको आपकी कुंडली में चंद्रमा अशुभ है और आपने आपके जो घर के पड़ोस के अच्छे खासे कमाते खाते जो लोग हैं उन्हें ही दे दी वो चीज़ और उन्होंने उसको उपयोग कर लिया। तो देखिए, जिसको ज़रूरत है उसको देंगे तो आपको ज़्यादा लाभ पहुंचेगा भगवान की नज़रों में, बजाय जो खुद कमा कर खा सकता है, ला सकता है, उसको देने के। ठीक है, यहाँ पे समझ लीजिए। तो आप दान समझ गए आप कब करना है। चंद्रमा अशुभ हुए तो, ऐसे गुरु अशुभ हुए तो यहाँ पे गुरु का दान करना है। जैसे पीली हल्दी हो गई, हमारा पूजा पाठ का सामान हो गया, धूप बत्ती हो गई, अगरबत्ती हो गई। अब यहाँ पे मैं चंद्रमा पे एक चीज और क्लियर करता हूँ। अगर आपकी कुंडली में कोई ग्रह अशुभ है तो आप सिर्फ उसका दान करोगे या फिर उसका मंत्र भी पढ़ सकते हो। मंत्र जप जो होता है, जो हम 108 दाने की माला से किसी ग्रह का मंत्र जपते हैं ना, उसे मंत्र जप बोलते हैं। तो मंत्र जपना अशुभ ग्रह में भी काम आ जाएगा। तो किसी अशुभ ग्रह को शुभ बनाने के, किसी अशुभ ग्रह को शांत करने के या शुभ बनाने के कौन-कौन से तरीके हो गए? एक तो उस ग्रह से संबंधित चीजों का दान कर दिया जाए, दूसरा मंत्र पढ़ लो उस ग्रह का, चंद्रमा का मंत्र पढ़ लो आप और उसे शुभ कर लो, शांत बना लो। अब जो, जो रत्न होता है मोती, चंद्रमा का। आपको मोती अगर आपकी कुंडली में चंद्रमा अशुभ है तो धारण नहीं करना है, आपको हानि हो जाएगी, आपकी परिस्थितियाँ और बिगड़ जाएँगी जीवन में। बिल्कुल भी यहाँ पे नहीं करना है आपको धारण, ठीक है। धारण कब करना है मैं बताता हूँ अभी। तो ये तो दान का चैप्टर मैंने बिल्कुल क्लियर कर दिया, आ गया ना आपको समझ में। अशुभ है, अति अशुभ है, मारक है तो दान कर दीजिए या मंत्र पढ़ लीजिए। सेकंड पे आते हैं आप रत्न धारण करने पे। देखिए दान वाला मैं पार्ट और समझाता हूँ आपको। मेरे पास ऐसे कितने जातक आते हैं, कितनी कुंडलियाँ मेरे पास ऐसी आई है जिसमें कि सूर्य अशुभ होके बैठे हैं, चंद्रमा अशुभ होके बैठे हैं, और मेरे पास जब जातक सामने गद्दी पे बैठते हैं तो ऑफिस में आते हैं तो वो मानिक पहने हुए होते हैं या फिर मोती पहने हुए होते हैं और कहते हैं कि फिर जब मैं कुंडली देखता हूँ तो मैं कहता हूँ कि ये रत्न तो इन रत्नों ने को जब से आपने पहना होगा जब से आपको बहुत नुकसान हुआ होगा और आपका मन तो शांति नहीं रहता होगा और आपको इन रत्नों का कोई लाभ नहीं हुआ होगा। तो वो क्या कहते हैं कि सर हाँ बिल्कुल सही बोल रहे हैं आप, ऐसा ही हुआ है, कोई लाभ नहीं हुआ है, उल्टा हानि हुई है। तो क्यों? जिन ग्रहों का आपको दान करना था उन ग्रहों का तो आपने रत्न पहन लिया, तो जिनको हमारे जीवन से हटाकर दान करना था, मतलब किसी गरीब को दे देना थी उसकी चीजें, उसको आपने अपने शरीर के ऊपर ओढ़ रखी है, धारण कर रखी है, तो बिल्कुल वो तो नुकसान पहुंचाएगी ना। जिस दुश्मन को पहाड़ी से धक्का देना था उसको आपने गले लगा लिया, तो वो दुश्मन तो आपको मार ही देगा, आपकी पीठ में छोरा घोंप देगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। ये मैं, मैं समझाना चाह रहा था। तो फिर मैं उनके वो रत्न निकलवाता हूँ और कुंडली में सही ग्रहों की स्थिति देखकर रत्न उनको बताता हूँ कि आपको ये रत्न पहनना है, ठीक है। उसके बाद आइए रत्नों के पार्ट पे कि रत्न कब पहना जाता है, माला कब पहनी जाती है। तो जब हमारी कुंडली में कोई ग्रह सबसे पहले तो शुभ होना चाहिए, शुभ अच्छे, उसके बाद शुभ ग्रह अगर निर्बल है, पीड़ित है, तो ही आपको उस ग्रह का रत्न या माला पहनना है। अब कैसे जानेंगे कि कोई ग्रह निर्बल है या पीड़ित है? तो देखिए, एक डिग्री होती है ग्रहों की ज्योतिष में, कुंडली में, वो होती है जीरो से लेके तीस डिग्री तक। तो जीरो से तीस डिग्री के बीच में एक डिग्री का पार्ट आता है बारह से अट्ठारह डिग्री का पार्ट। यानी कि अगर कोई ग्रह बारह से अट्ठारह डिग्री के बीच में है तो उसे हम बोलेंगे कि आपका ग्रह बलवान है, पूर्ण शक्तिशाली है। तो आपकी कुंडली में भी अगर को, कोई ग्रह बारह से अट्ठारह डिग्री के बीच में है, पंद्रह डिग्री का हुआ तो सबसे अच्छा, क्योंकि जीरो से तीस डिग्री का अगर हम सेंटर निकालेंगे तो पंद्रह डिग्री आएगा, तो तो सबसे अच्छा है, सबसे अच्छी बात है हमारे लिए।
अगर 15 नहीं भी है, 12 डिग्री से 18 डिग्री के बीच में है, तो आपको रत्न पहनने की उस ग्रह की या माला पहनने की कोई ज़रूरत नहीं है। कुछ परिस्थितियां फिर भी अगर बन जाती है तो वहाँ पे रत्न या माला पहनने के लिए बोला जाता है। अदरवाइज 99% केसों में तो 12 से 18 की डिग्री जो होती है सबसे बलवान मानी जाती है, तो वहाँ पे आपको रत्न धारण नहीं करना है, कोई ज़रूरत नहीं है रत्न धारण माला धारण करने की। लेकिन डिग्री अगर 0 से लेकर 11 है या फिर इधर उन्नीस से लेकर 30 है, तो फिर वहाँ पे आपको रत्न या माला धारण करके उस ग्रह की पावर को बढ़ाना पड़ता है, तो ही वो ग्रह आपको शुभ प्रभाव देना चालू करता है, अदरवाइज नहीं होता आपका काम। तो रत्न कब पहना चाहेगा समझ गए ना। पहले तो ग्रह का शुभ होना जरूरी है, ऐसा नहीं हो कि अशुभ में पहन लिया, शुभ होगा। अब निर्बल और पीड़ित क्या हुआ, तो निर्बल और पीड़ित ग्रह डिग्री से समझ गए आप। निर्बल यानी कि यहाँ पे 0 से लेके 11 डिग्री है तो उससे कमजोर माना जाएगा कि वो ग्रह कमजोर है, और अगर उन्नीस से लेके 30 डिग्री के बीच में हो गया तो वो पीड़ित हो गया कि वो ग्रह तो पीड़ित स्थिति में है। यहाँ पे यहाँ पे पीड़ित का मतलब एक और होता है कि जब कोई पाप पाप वाले ग्रह यानी शनि राहु केतु किसी ग्रह को बीच में घेर लेते हैं, घेरा बना के, तो वो ग्रह को पीड़ित कर देते हैं, तो वहां पे भी एक पीड़ित का मतलब हो गया है। बाकी डिग्री वाइज भी पीड़ित कह सकते हैं हम किसी ग्रह को। तो रत्न का पार्ट अब क्लियर हुआ। अब आते हैं तीसरे पार्ट पे, पूजा पाठ कब करें और मंत्रों का जप कब करें। मंत्र जपना मतलब 108 दाने की जो माला होती है, वो चाहे रुद्राक्ष की हो, स्फटिक की हो, तुलसी की हो, तो वो माला हम कब जपे। तो देखिए, पूजा पाठ करना और मंत्र जपना कॉमन उपाय है आपके लिए। आपका ग्रह चाहे शुभ हो चाहे अशुभ हो, और अगर आप पूजा पाठ और मंत्र जपते हैं तो आपको उसका लाभ ही होना है। कैसे? उदाहरण फिर से चंद्रमा का लेते हैं, बुध का उदाहरण ले लेते हैं, चलिए ठीक है। अगर आपकी कुंडली में बुध ग्रह अशुभ है और आप गणेश जी की पूजा कर रहे हैं, बुध ग्रह की पूजा कर रहे हैं, और 108 की माला से ही बुधवार के दिन ओम बुध बुधाय नमः का जप कर रहे हैं, मंत्र पढ़ रहे हैं, तो वो अशुभ ग्रह, अति अशुभ ग्रह या मारक ग्रह शुभ हो जाएगा आपके लिए, शांत होगा। पहले तो शांत होगा थोड़े दिनों में, फिर शुभ हो जाएगा और आपको अच्छे फल मिलने लग जाएंगे उस ग्रह के। ठीक है, तो यह अशुभ में हो गया। अब शुभ में कैसे काम करेगा एक चीज, तो देखिए, शुभ कोई ग्रह है उसकी अब वो शुभ ग्रह है या तो निर्बल है या पीड़ित है, तीन ही कैटेगरी होती है शुभ में। और यही बुध अगर आपकी कुंडली में शुभ, निर्बल या पीड़ित है और आप इनका मंत्र पढ़ेंगे तो इनको शक्ति मिलेगी और ये जल्दी से निर्बल है तो बलवान हो जाएंगे, पीड़ित है तो पहले पीड़ित से सीधे बलवान हो जाएंगे, और शुभ है तो हमारे लिए अच्छी है, अति शुभ हो जाएंगे, बढ़िया वाले शुभ हो जाएंगे और हमें अच्छा फल देने लग जाएंगे। यहाँ पर ये जो हमारे बुध ग्रह हैं, तो यहाँ पर आपको मंत्र ने यहाँ भी काम कर दिया, तो मंत्र कॉमन हो गए हैं, ठीक है। अब मंत्र का कॉमन होने के पीछे भी एक छोटी सी स्टोरी है, वो मैं आपको सुना देता हूँ, नहीं तो आपको लॉजिक समझ नहीं आएगा इसका कि मंत्र में ऐसी क्या बात है जो शुभ में भी काम आ रहे हैं और अशुभ में भी काम आ रहे हैं। तो देखिए, जब पृथ्वी का निर्माण हुआ तब ब्रह्मा जी, जो पूरी सृष्टि के रचयिता, जिन्होंने ये पृथ्वी रची है, सृष्टि रची है, उन्हें एक चिंता खाई जा रही थी कि पृथ्वी का निर्माण हुआ है, यहाँ पे जो मनुष्य नाम के जो प्राणी रहेंगे वो यहाँ पे अपना जीवन यापन करेंगे, अपना जीवन जिएंगे, और ये जो नवग्रह पहले से ही आ, जो हमारे सौर मंडल में अंतरिक्ष में मौजूद हैं, और तो ये उन पे बिल्कुल अपना प्रभाव डालेंगे। जब व्यक्ति का जन्म होगा तो उसकी एक कुंडली बनेगी, जन्म कुंडली नामक कोई कागज होगा, पुस्तिका होगी, और ये नवग्रह उसमें विराजमान होकर उस व्यक्ति का जीवन में प्रभाव डालेंगे, अच्छा या बुरा। तो यहाँ पे क्या होगा कि मैं आपको बिल्कुल प्रैक्टिकल समझा रहा हूँ। देखिए, ये ये जो मैं कहानी आपको सुना रहा हूँ ना ब्रह्मा जी वाली, इसमें थोड़ा, इसमें बहुत सारी तो सच्चाई है और थोड़ा सा मैं अपनी तरफ से ऐड कर रहा हूँ कुछ बातें ताकि आपको सरलता से समझ में आए, लेकिन आप मेरा यकीन मानिए ये बिल्कुल सार्थक ही चीज़ है, सच ही चीज़ है। तो देखिए, ब्रह्मा जी को चिंता हो रही थी ये चीज़, और इतनी ही देर में उन्होंने नवग्रहों को, सारे नौ ग्रहों को आपस में बात करते सुना। तो इसमें सभी लोग कैसे बात कर रहे थे कि चंद्रमा बोल रहे थे कि मैं तो यार किसी की कुंडली में अगर बैठूंगा ना शुभ होके तो मैं उसे शांत मन दूंगा, और किसी की कुंडली में अशुभ होके मैं बैठूंगा तो बिल्कुल चिड़चिड़ा बना दूंगा उसे। उसके बाद गुरु बोलते हैं मैं शुभ हुआ तो उसे ज्ञानी बनाऊंगा, अच्छे से फैसला लेगा वो व्यक्ति, अशुभ हुआ तो उसका ज्ञानी में भंग कर दूंगा, उसे गलत राहों पे भटका दूंगा। शनि राहु केतु की तो बात ही अलग थी, वो तो वैसे ही पापी ग्रह हैं। तो वो कह रहे थे, शनि कह रहे थे कि मैं तो किसी भी इंसान को बिल्कुल आलसी कर दूंगा अगर अशुभ हुआ तो, और शुभ हुआ तो बिल्कुल फास्ट बना दूंगा। उसके बाद जो राहु केतु कह रहे थे वो कह रहे थे हम अगर शुभ हुए दोनों, मतलब राहु और केतु एक ही ग्रह हैं, सिर और धड़ है, ये तो आपको पता ही होगा। हम अगर शुभ हुए तो व्यक्ति को लॉटरी लगा देंगे, गड़ा हुआ धन दे देंगे, और अशुभ हुए तो आत्महत्या ही करा देंगे, उस व्यक्ति को मजबूर कर देंगे आत्महत्या करने के लिए, एक्सीडेंट करा देंगे उसका। तो यहाँ पे ऐसी बातें चल रही थी। ब्रह्मा जी ने पीछे से सुन ली, ब्रह्मा जी को बड़ा दुख हुआ और चिंता हुई मनुष्य के जीवन के बारे में कि अब मनुष्य का जीवन कैसे चलेगा। नवग्रह तो ऐसी बातें कर रहे हैं, मैंने सृष्टि तो रच दी, मनुष्य नाम का एक प्राणी भी रच दिया, लेकिन जैसे इसका जन्म होगा ये कुंडली में बैठेंगे, हो सकता है ये तो शनि राहु केतु तो व्यक्ति का जन्म होते से ही व्यक्ति को जन्म हुआ एक मिनट के बाद ही मार दें, एक दिन के बाद ही मार दें, उसकी आत्महत्या करा दें, उसको मृत्यु के घाट उतार दें, या जन्म हुआ और उसको बिल्कुल जल्दी से आ, उसे सारा धन नाम यश देने लग जाएं, तो ऐसे में फिर अनकंट्रोल वाली स्थिति पैदा हो जाएगी वहाँ पे। आप समझ रहे हैं ना, मैं ये समझाना चाह रहा हूँ कि किसी व्यक्ति को ये बहुत अच्छा कर देंगे, किसी व्यक्ति के साथ बहुत बुरा कर देंगे, तो अनकंट्रोल व्यवहार हो जाएगा यहाँ पे। तो ब्रह्मा जी ने क्या किया, ये जो जितने भी ग्रह हैं ये ब्रह्मा जी के कब्जे में है पहले से ही, उनके अधीन है, उनके कंट्रोल में। ब्रह्मा जी ने एक मीटिंग बुलाई, सारे नौ ग्रहों को बिठाया और उनसे बोला, एक प्रॉमिस लिया इन्होंने कि, और इनको प्रॉमिस मानना पड़ा क्योंकि ये सब ब्रह्मा जी के अंतर्गत ही आते हैं, कंट्रोल में आते हैं। तो उन्होंने प्रॉमिस ये लिया कि उन्होंने ये नहीं बताया कि मैंने आपकी बातें सुन ली है। उन्होंने क्या कहा कि देखिए मैं तीन तरह के उपाय बता बना रहा हूँ पृथ्वी पर जो मनुष्य रहेंगे उनके लिए, और अब जो भी पहला मनुष्य यहाँ पे पैदा होगा आप उनकी कुंडली में तो जाके बैठेंगे ही, तो मैं यहाँ पे तीन तरह के उपाय बना रहा हूँ, उन्हें वो उपाय करने होंगे और आप उनके उपायों के अनुसार उनको फल देंगे। तो उनको उपाय क्या बताए कि पहला कि कोई मनुष्य या तो दान करेगा आपका, तो आप फिर उनको वैसे रिजल्ट देना, अगर अशुभ हैं तो फिर शुभ रिजल्ट देना। कोई व्यक्ति रत्न पहनेगा, माला पहनेगा, तो फिर आप अगर शुभ निर्बल हैं तो अपने आप को बलवान करना। और एक व्यक्ति आपकी पूजा पाठ करेगा और मंत्र जपेगा। तो देखिए, मुझे आप आज ये वादा करिए, प्रॉमिस दीजिए कि कोई भी व्यक्ति जातक अगर उसकी कुंडली में आप शुभ हुए और उसने आपका मंत्र पढ़ा तो आप अति शुभ फल देंगे उसे, और कोई ग्रह अगर अशुभ हुआ और उसने आपका मंत्र पढ़ा तो आप उसको शुभ फल देंगे। तो यहाँ पे ये उनसे प्रॉमिस ले लिया, नवग्रह उनके कंट्रोल में थे, उन्होंने अपना प्रॉमिस दे दिया कि हाँ ठीक है, हमें आपकी बात मंजूर है, अगर कोई हमारा मंत्र पढ़ेगा तो शुभ हो चाहे अशुभ हो, हम उन्हें पॉजिटिव रिजल्ट ही देंगे, सकारात्मक रिजल्ट ही देंगे। ये मेरी स्टोरी सुनाने का आपको यही कारण था एक, कि वो पॉजिटिव रिजल्ट ही देंगे अगर आप उनका मंत्र पढ़ते हैं तो। पूजा पाठ भी इसी से जुड़ी हुई है। देखिए, कभी भी आप आपके घर के मंदिर में दिया अगरबत्ती लगाते हैं, श्लोक पढ़ते हैं, चालीसा पढ़ते हैं, आरती पढ़ते हैं, मंत्र पढ़ते हैं, तो आपको पॉजिटिव ही रिजल्ट मिलता है। मैंने आज तक कभी ये नहीं सुना कि आपने किसी भगवान की पूजा करी हो और आपके साथ कोई गलत घटना हो गई हो। हाँ, ये ज़रूर होता है कि आप भगवान की पूजा तो कर रहे हैं लेकिन नवग्रहों के लिए कुछ नहीं कर रहे हैं, तो वहाँ पे आपको पूरा लाभ नहीं मिल पाता है, वहाँ पे आप बच जाते हैं इस चीज़ से। ठीक है, ये मेरा कहने का मतलब था। तो यहाँ पे उन्होंने मंत्र जप का प्रॉमिस ले रखा है, नवग्रहों को बाध्य कर दिया है, बाध्य बांध दिया है मंत्रों से कि अगर कोई व्यक्ति आपका मंत्र पढ़ेगा तो तो आपको बिल्कुल यहाँ पे पॉजिटिव ही रिजल्ट उनको देना है, नेगेटिव रिजल्ट आप नहीं देंगे बिल्कुल भी। मंत्रों ने, नवग्रहों ने भी यहाँ पे हाँ बोला है। तो ये जो चौथा उपाय है मंत्र पढ़ने का, पूजा पाठ करने का, ये कॉमन हो गया। ठीक है, यहाँ पे ये स्टोरी ख़त्म हुई और यहाँ पे ये चारों उपाय भी आपके जो हैं वो ख़त्म हुए। यहाँ पे जो मुझे आपको समझाना था। अब देखिए आगे इसी में मैं बताता हूँ। रत्नों में मालाओं से कहीं ज़्यादा अधिक शक्ति होती है, इसलिए सिर्फ माला नहीं, पहले रत्न धारण करें, वह उसके बाद ही ग्रह से संबंधित माला भी पहन सकते हैं, या फिर रुद्राक्ष की चांदी में बनी माला तो पहनना ही चाहिए, क्योंकि यह तो सभी नौ ग्रहों पे काम करती है। अब मैंने क्या बोला है कि रत्नों में मालाओं से ज़्यादा शक्ति होती है, बिल्कुल होगी। रत्न हमें खदानों से मिलते हैं, ग्रहों से सीधे कनेक्ट रहते हैं। एक पत्थर होता है जो हम रत्न रत्न के रूप में अंगूठी में बनवा कर हमारी उंगलियों पर धारण करते हैं, ग्रहों से सीधा कनेक्शन होता है उनका, तो उनमें मालाओं से ज़्यादा शक्ति होती है। तो देखिए रत्न तो पहले पहनी है आपकी उंगलियों में, माला बाद में पहनना। अगर अगर आपकी कुंडली में गुरु निर्बल है तो पुखराज आप पहले पहनिए, हल्दी की माला बाद में पहनना। ओ आपके जो चंद्रमा है, चंद्रमा अगर निर्बल है तो मोती पहले पहनिए, स्फटिक की या मोती की माला बाद में पहनिएगा, उससे और जल्दी बूस्ट मिल जाएगा। मतलब ऐसा बूस्ट कि आपने, आपके पास जो आप गाड़ी चला रहे हैं उसमें आपका टैंक तो फुल है ही, साथ में एक्स्ट्रा टैंक, एक एक्स्ट्रा एक बॉटल में पेट्रोल भी है, ताकि आपकी गई गाड़ी रुकी तो आपको भटकना नहीं पड़ेगा, एकदम से पेट्रोल पंप नहीं ढूंढना पड़ेगा। आपकी बॉटल में जो एक्स्ट्रा पेट्रोल है वो आप गाड़ी में डाल के आपकी फिर से गाड़ी स्टार्ट कर लेंगे। तो मालाओं से एक्स्ट्रा बूट मिल जाता है, एक एक्स्ट्रा बूस्ट मिल जाता है। रत्न तो हमको पहले पहनना है। अब मैंने यहाँ पे लिखा था कि रुद्राक्ष की चांदी में बनी माला तो पहनना ही चाहिए। ऐसा क्यों? दुनिया में अगर, इस पूरी दुनिया में अगर कोई ऐसी चीज इस धरती पर है जो पूरे नौ ग्रहों को कंट्रोल करेगी तो वो है चांदी में बनी रुद्राक्ष दाने की माला पंचमुखी, पांचमुखी रुद्राक्ष उसमें होता है। चांदी में बनने से इसकी शक्ति और ज़्यादा बढ़ जाती है। चांदी में ना भी हो, अगर नॉर्मल भी माला आपने पहनी है तो वो भी काम करती है। चांदी की तेज़ी से काम करती है, नॉर्मल वाली थोड़ा सा लेट काम करती है, धीरे तरीके से काम करती है। ठीक है, यहाँ पे रुद्राक्ष की माला ही है एक ऐसी। देखिए, पुखराज पहनेंगे तो सिर्फ गुरु पे काम करेगा, पन्ना पहनेंगे तो बुध पे काम करेगा, ओपल पहनेंगे तो शुक्र पे काम करेगा। पर चौपन दाने की या 108 दाने की चांदी में बनी हुई गठी हुई रुद्राक्ष की माला पांच मुखी, जिसका दाने का साइज चार एम एम से लेकर छः एम एम के बीच में आता है, इससे बड़ा वाला दाना नहीं पहनना है तो आपके पूरे नौ के नौ ग्रह कंट्रोल हो जाएंगे, आपके फेवर में आपको शुभ प्रभाव देने लग जाएंगे पूरे नौ के नौ ग्रह। आपका ऐसा कौन सा काम है जीवन में धन नहीं आता, आपके पास पैसा नहीं टिकता, नौकरी नहीं मिल रही है, बिजनेस नहीं चल रहा है, स्वास्थ्य ठीक नहीं है, मन चिड़चिड़ा है, घर में लड़ाई होती है, आप रुद्राक्ष की माला को पहन लीजिए। प्रमोशन नहीं हो रहा है, जो भी प्रॉब्लम है आप पहन लीजिए। आपकी शादी नहीं हो रही है, इसे गले में पहन लीजिए रुद्राक्ष की माला, चाहे वो चौपन दाने की हो, पचपन दाने की हो, 108 दाने की हो या 109 दाने की हो, आप गले में पहन लीजिए। आप बेस्ट रिजल्ट देखेंगे। 45 दिन में ये माला काम करना चालू कर देती है। रत्न तो पहन ही लीजिए, इस माला को एक एक्स्ट्रा डोज की तरह अपने गले में डाल लीजिए, ताकि नौ ग्रहों पे ये भी काम करते रहे धीरे धीरे करके, और आपके नौ ग्रहों को एक्टिवेट करके आपके लिए अच्छा करे आपके जीवन में। रुद्राक्ष की एक और खासियत, कोई भी ग्रह नौ ग्रहों पे काम करती है माला, कोई भी अशुभ ग्रह होगी उसको शुभ करेगी, शुभ ग्रह को अति शुभ करेगी आपके जीवन में और आपको लाभ दिलाएगी। रुद्राक्ष की माला में इतनी शक्ति होती है, तो ये तो पहनना ही चाहिए। अब देखिए, किसी भी उपाय का असर कितने दिनों में होता है। आपने दान करा हो, रत्न पहना हो, मंत्र पढ़ा हो, रुद्राक्ष की माला पड़ी हो, पहनी हो, कितने दिन में असर करेगा? तो कोई भी उपाय करे, मंत्र, रत्न, माला, दान, इसका असर 45 डेज के बाद शुरू होता है, 45 दिन के बाद शुरू होता है। लेकिन कई बार व्यक्ति पर यह चीज़ें उसकी बॉडी पर सूट होते ही, ये जो रत्नमालाएं होती हैं ये एक एडजस्टमेंट बिठाती हैं हमारी बॉडी के साथ, और 45 दिन के अंदर अंदर भी रत्न असर दिखाना चालू कर देता है। रुद्राक्ष माला तो और जल्दी असर दिखाती है, एक हफ्ते के अंदर ही असर दिखाना चालू कर देती है माला तो, और कभी-कभी तो 4 दिन में भी दिखा देती है। और रत्न तो यहाँ पे जो है एक हफ्ते में स्टार्ट कर देते हैं दिखाना। फोर्टी फाइव डेज़ में तो वो बिल्कुल अपने हाई लेवल पे पहुंच जाते हैं। तो कभी-कभी 45 दिन के अंदर अंदर दिखता है रत्न का असर, कभी-कभी 45 डेज़ के बाद दिखता है। आपको खुद ही अनुभव होने लग जाएगा आपके जीवन में, पता चलने लग जाएगा कि ये रत्न हमने जब से पहने हैं तो हमारे साथ जो चीज़ें अब हुई हैं, जो पहले नहीं हो रही थी वो अब हुई हैं, हमारे काम हुए हैं, रुके हुए हैं, जॉब मिली है, हमारे बिजनेस में प्रमोशन हुआ है, हमें एक आ, हमारा बिजनेस प्रमोट हुआ है, बिजनेस बढ़ा है। तो ये सारी चीज़ें असर दिखने लग जाते हैं 45 डेज़ के बाद भी और पहले भी। उसके बाद मंत्र, मंत्र को 45 दिन नहीं लगते हैं काम करने में। मंत्र मुश्किल से 3 से 4 दिन में एक्टिवेट हो जाता है आपके लिए, और एक हफ्ते के अंदर अंदर तो मंत्र बहुत ही अच्छी तरीके से काम करने लग जाता है आपके लिए, किसी भी ग्रह का हो वो। और मंत्र सिर्फ शुभ ही फल देगा, ये मैं अभी पहले ही बता चुका हूँ आपको। तो मंत्रों को नहीं लगता 45 दिन का समय, जल्दी से काम करता है ये, बहुत जल्दी काम करता है। एक हफ्ते के अंदर तो आपको रिजल्ट देखने लग जाएगा। शर्त क्या है? मंत्र का उच्चारण एकदम क्लियर साफ होना चाहिए। अगर आपका मंत्र है, गुरु का मंत्र ले लेते हैं, ओम ब्रह्म बृहस्पतये नमः, तो इसी टोन में, इसी क्लियरिटी के साथ उच्चारण आपको करना है, प्रोनाउंसिएशन जिसको इंग्लिश में बोलते हैं वो करना है, बिल्कुल साफ-साफ। ऐसा ना हो कि मंत्रों के शब्दों को आप गलत उच्चारण कर रहे हो, गलत करेंगे तो हानि होगी। एक वीडियो मैं ज़रूर बनाऊंगा जिसपे पूरे नव ग्रहों के मंत्रों को आपको मैं लिख कर भी बताऊंगा, लॉजिकल तरीके से भी समझाऊंगा और बोल कर भी बताऊंगा उस वीडियो में कि किस तरीके से इसका उच्चारण आपको करना है। वो वीडियो में आप देखिएगा। अभी मैंने आपको एक झलक बता दी है इसकी कि साफ उच्चारण के साथ मंत्र को पढ़ेंगे तो आपको लाभ होगा। साफ उच्चारण नहीं करा तो लाभ की बजाय आपको घाटा, हानि होने लग जाएगी आपके जीवन में। वो मंत्र उल्टा काम करने लग जाएगा आपके जीवन में। जैसे कि गुरु का मंत्र आपने पढ़ा, गुरु का मंत्र आपने सही उच्चारण के साथ, सही विधि विधान के साथ, सही माला के साथ, सही आसन के साथ और सही समय पर कर लिया तो आपको लाभ हो जाएगा। और इन्हीं चीज़ों को आप गलत कर दीजिए तो फिर आपको हानि होना चालू हो जाएगी, नुकसान होना चालू होने लग जाएगा। जैसे कि गुरु का मंत्र अगर आप साफ सुथरे तरीके से अच्छे से पढ़ेंगे तो आपको ज्ञान मिलने लग जाएगा, सदज्ञान सद्बुद्धि मिलने लग जाएगी। और गलत तरीके से पढ़ लिया तो फिर गलत ज्ञान मिल जाएगा, आप राह से भटक जाएंगे, गलत गलत फैसले आपके जीवन में ले लेंगे। तो यहाँ पे इस तरीके से मंत्र को सही पढ़ना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो ये थी कुछ जानकारी उपायों के बारे में कि ज्योतिष में जो उपाय बोले गए हैं एक्चुअल में वो होते क्या हैं, वो किस तरीके से हमारे ऊपर काम करते हैं और वो क्या उनका प्रभाव दिखाते हैं। यहाँ पे ये तीन तरह के उपाय होते हैं। पूजा पाठ को ले लीजिए तो यहाँ पे चार तरह के हो जाते हैं, नहीं तो तीन तरह के तो हैं ही। ये मुझे आपको बताना था। तो ये वीडियो भी आपको अगर पसंद आई हो मेरी तो लाइक कीजिए वीडियो को, शेयर कीजिए और और लोगों के साथ भी, उन तक भी ये ज्ञान को आप पहुँचाइए। आपको भी दुआ लगेगी, मुझे भी दुआ लगेगी। पहली बार पहली बार चैनल पे आए हैं मेरे, देख रहे हैं वीडियो, तो इस वीडियो में और भी वीडियोस मैंने डाल रखी है इस चैनल पर, वो वीडियोस भी देखिए जाकर, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। आपको वीडियो अच्छा लगा हो, आपकी इच्छा हो तो, और लाऊंगा आपके लिए और भी वीडियोस में आगे कुछ नई जानकारी के साथ, नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you. Om Sai Ram, जय माता दी, जय नवग्रह देवता की जय हो।
अगर आप भी अपनी जन्म कुंडली बनवाना चाहते हैं या दिखाना चाहते हैं और ओरिजिनल राशि रत्न और रुद्राक्ष खरीदना चाहते हैं तो हमारे व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।